अस्सलाम वालेकुम my dear student, how are you? कैसे हो आप सब लोग बेटा? Hope you all are fine. Today our subject is English, lesson number 8, The Donkey and the Jackal. बेटा ये वाली स्टोरी मैं आपको कल पढ़ा चुकी हूँ हमारे लास्ट पीरियड में। ओके बेटा, यहाँ तक हम लोगों ने पूरी स्टोरी कंप्लीट की थी। अब हम लोग आगे की स्टोरी रीड करते हैं। You live in a forest all the time. You don't know any music. I live among men and women and I can sing very well. The donkey told the jackal. मतलब जो जैकल उसको Donkey को पूछता है कि तू, तुझे गाना आता है, तुझे म्यूज़िक के बारे में कुछ पता है, ये हम लोगों ने लास्ट टाइम में पढ़ा था। तो जो Donkey होता है वो जैकल को ये आंसर देता है कि तू तो फॉरेस्ट में यानी जंगल में रहता है, इसके लिए तुझे म्यूज़िक के बारे में कुछ पता नहीं है, पर मैं हूँ वो मैं इंसानों के बीच में रहता हूँ, मैन और वुमन मतलब आदमी और औरतों के बीच में रहता हूँ, तो मुझे तो म्यूज़िक के बारे में बहुत अच्छे से पता है और मैं बहुत अच्छे से गाना भी गा सकता हूँ। Brother, let me first go to the gate, you can sing later. उसको बोलता, I will look for the guards, said the jackal. मतलब जैकल उसको कहता है कि भाई पहले मुझे गेट पर जाने दे और मैं देखता हूँ कि वहाँ पे गार्ड है कि नहीं है, फिर तू गाना गा। The jackal went to the gate and the donkey began to bray. Okay बेटा, तो फिर वो उसको क्या कहता है, जब जैकल जाता है गेट के पास तो Donkey होता है वो उसका एक आवाज़ होता है, जो ये है ब्रे, इसे क्या कहते हैं, Donkey का एक आवाज़ कहते हैं जो वो मुंह में से अपने ही निकालता है। The guard heard the donkey and come running with stick. कि गार्ड जो होता है वो Donkey का आवाज़ सुनता है और स्टिक यानी एक लकड़ी लेकर उनके पास आता है। They tied him to a heavy log. के वो उनके पास आता है और हैवी लॉग, ये जो लॉग है बेटा इसका मतलब होता है, देखो यहाँ पे हमने फोटो में दिखाया गया है, वो उसके पैर, पैर को एक हैवी लकड़े के टुकड़े के साथ बांध देता है ताकि वो चल ना पाए, वहाँ से कहीं जा ना पाए। The poor donkey dragged the log along and came to the gate. के वो जो होता है पिजारा जो उसके पैर में बांध दिया होता है Donkey के, तो डैगेज मतलब वो उस लकड़ी के जो हैवी जो लकड़ी है जो उसके पैर में बांधी हुई है उसको खींचते धीरे धीरे गेट तक आता है। The jackal saw the donkey and said, I told you not to sing but you did not listen to me. कि जब वो जैकल वो Donkey को देखता है कि उसको ऐसे पैर पे बांध दिया है, वो खींच के हुए आता है उसके पास, तो वो बाहर छुपा हुआ होता है, तो उसको बोलता है, देखो यहाँ पे हमने पिक्चर में दिखाया गया है बेटा, तो उसको बोलता है कि मैंने तुझे पहले ही बोला था कि तू गाना मत गा, पर तूने मेरी बात नहीं सुनी। ओके बेटा तो मतलब यहाँ पे हमें एक स्टोरी हमारी आज पूरी फिनिश हो रही है। आपको सबको समझ में आई बेटा? कुछ भी क्वेरी होता मुझे पूछ सकते हो। आपको ये सब स्टोरी में मज़ा आई? एक बहुत प्यारी सी और छोटी सी स्वीट सी स्टोरी थी राइट चलो, एक बार वापस मैं आपको पूरी स्टोरी रिपीट करा देती हूँ ताकि आपको एक रिमाइंड हो जाए कि एक पेट एनिमल होता है एक मास्टर का जो अपने मास्टर के लिए काम करता होता है। वो हमेशा उसके मास्टर के साथ पूरा दिन काम करता है तो एक दिन रात को वो बाहर ऐसे ही खाने के लिए, घूमने के लिए बाहर जाता है तो उसके जैकल नाम का एक फॉक्स होता है, वो उसे मिलता है, उसका फ्रेंड बन जाता है। तो रोज़ रात को वो लोग वहाँ पे घूमते हैं, खाना खाते हैं और फिर वापस अपने अपने घर, वो जंगल में चला जाता है, वो उसके अपने मास्टर के पास चला जाता है। ओके बेटा? फिर एक दिन जब हैवी मील खाने के बाद वो बहुत खुश होता है और फोर्स को बोलता है कि आज मैं बहुत खुश हूँ और मैं आज गाना गाना चाहता हूँ। तो फोर्स उसे मना करता है कि तू गाना मत गाना, तुम्हें तो गाने के बारे में कुछ पता भी नहीं है। तो वो कहता है कि नहीं, तुम तो जंगल में रहते हो, मैं तो इंसानों के बीच रहता हूँ तो मुझे गाने के बारे में सब पता है। तो उसने बोलता है कि ठीक है, तू रुक जा, मैं पहले गेट पे जाता हूँ <clears throat> और देखता हूँ कि वहाँ पे गार्ड है या नहीं है, बाद में तू गाना गाना। तो जैसे वो गेट पे जाता है और Donkey अपना आवाज़ करता है तो वहाँ पे गार्ड आ जाता है और उसे एक हैवी लकड़े के टुकड़े के साथ बाँध देता है। और फिर वो बेचारा बेचारा कुछ कर नहीं पाता, वो चल भी नहीं पाता। फिर जब वो धीरे धीरे उसको खींच के लकड़ी के टुकड़े को लेके धीरे धीरे जाता है फॉक्स के पास, तब वो उसे कहता है कि तूने मेरी बात नहीं सुनी, अगर सुन लेता तो आज ये नहीं होता, राइट? चलो तो बेटा, कुछ भी क्वेरी होता मुझे पूछ सकते हो, नेक्स्ट पीरियड में मैं आपको इसके हार्ड वर्ड्स करवा दूंगी। ओके, अल्लाह हाफिज़।